friends, आज हम बात करेंगे class 12 chemistry के most important numericals जो कि एग्जाम में ज़्यादातर हर साल पूछे जाते हैं। देख सकते हो ये ऐसे numericals हैं जो कि हर साल एग्जाम में पूछे जाते हैं और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यार अगर आप बोर्ड एग्जाम 2024 की तैयारी कर रहे हो तो आपके class 12 chemistry के पेपर के लिए most important numericals आज हम लेके आ चुके हैं। तो यार भाई प्लीज वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखना, हर साल ये न्यूमेरिकल पूछे जाते हैं और एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो चलो देखते हैं एक एक करके सारे numericals को, ठीक है। तो वीडियो को आखिरी तक बस देखते रहना। अगर चैनल पर रहो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक भी कर लेना, ठीक है। तो देखो पहला न्यूमेरिकल है हमारे पास, सिद्ध कीजिए कि प्रथम कोटि की अभिक्रिया को तीन बटे चार पूर्ण करने में लगा समय अर्ध अभिक्रिया पूर्ण करने में लगे समय का दो गुना होता है। आपको सिद्ध करना है तीन बटे चार अभिक्रिया पूर्ण करने में लगा समय अर्ध अभिक्रिया को पूर्ण करने में लगे समय का दो गुना होता है। तो इस टाइप के न्यूमेरिकल को सॉल्व करने के लिए आपको करना क्या है, जो चीज आपको सिद्ध करना है पहले उसे लिख लेना है। आपको यहाँ पे लिखना है सिद्ध करना है कि, क्या लिखोगे, सिद्ध करना है कि, पहले ये तो पता चले मैं सिद्ध क्या करना है। हमें सिद्ध करना है तीन बटे चार पूर्ण करने में लगा समय, तीन बटे चार, तीन बटे चार पूर्ण करने में लगा समय कि क्या होता है, अर्ध अभिक्रिया पूर्ण करने में लगे समय का दो गुना होता है। मतलब कि अर्ध अभिक्रिया पूर्ण करने में लगे समय का दो गुना होता है, मतलब उसमें दो का गुणा हो जाएगा। अर्ध अभिक्रिया पूर्ण करने में लगा समय, ठीक है, अर्ध अभिक्रिया लगा समय, ठीक है। सिंपल हमने लिख दिया। हमें सिद्ध करना है कि तीन बटे चार पूर्ण करने में लगा समय अर्ध अभिक्रिया पूर्ण करने में लगे समय का दो गुना होता है, मतलब उसको दोगुना सिद्ध करना है आपको, ठीक है। मतलब तीन बटे चार अभिक्रिया पूर्ण करने में जो समय आएगा, मान लो वो समय होता है टी थ्री बाई फोर, ठीक है, टी थ्री बाई फोर, तो आपको उसे सिद्ध करना है दो गुना, किसके दो गुना, आधी अभिक्रिया पूर्ण करने में लगा समय, आधी अभिक्रिया या आप सीधा कह सकते हो अर्ध आयु काल, ठीक है, टी वन बाई टू, ये आपको सिद्ध करना है, ठीक है। T three by four equal to two into T one by two, ठीक है। मतलब तीन बटे चार पूर्ण करने में सम, लगा समय दोगुना होता है अर्ध अभिक्रिया को पूर्ण करने में लगे समय का, ये आपको सिद्ध करना है एकदम मस्त तरीके से, ठीक है। तो देखो सिद्ध करके आप दिखाते हैं कैसे सिद्ध किया जाए। तो सबसे पहले क्वेश्चन में आपको दिया प्रथम कोटि की अभिक्रिया, तो यहाँ पर से लिखते हैं प्रथम कोटि की अभिक्रिया, प्रथम कोटि की अभिक्रिया। आपसे देखो क्वेश्चन कह रहा है प्रथम कोटि की अभिक्रिया है, तो आपको प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए फॉर्मूला भी याद होना चाहिए। प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए जो आपका समय और वेग स्थिरांक के संबंध में एक फॉर्मूला होता है ना, वो क्या होता है, T equal to two point three zero three upon K और लॉग बेस में ten A upon A minus X, ये फॉर्मूला होता है ना, जहां टी समय होता है, के वेग स्थिरांक होता है, ए प्रारंभिक सांद्रता और ए माइनस एक्स जो मतलब टी समय बाद सांद्रता होगी वो वाली, ठीक है। तो सिंपल देखो आपको निकालना है तीन बटे चार पूर्ण करने में लगा समय, तो यहाँ से कर देना है टी थ्री बाई फोर, और तीन बटे चार पूर्ण करने में लगा समय निकालना है, तो यहाँ से आपको मतलब अभिकारक की प्रारंभिक सांद्रता ए पता करनी होगी, एक्स और ए माइनस एक्स को पता करना होगा। तो आपको यहाँ से माना ए इक्वल टू हंड्रेड, यहाँ से लिखते हैं माना A equal to hundred. Simple A को किसके इक्वल मान लेना, हंड्रेड के इक्वल, ये जो अभिकारक की प्रारंभिक सांद्रता है। तो यहाँ पर से जब ए हंड्रेड के इक्वल आ जाएगा तो अगर हम यहाँ से x की वैल्यू निकालें, x बाद वाली सांद्रता होती तो वो कितनी हो जाएगी, तीन बटे चार, मतलब सौ का तीन बटे चार, ठीक है, क्योंकि तीन बटे चार पूर्ण करने में लगा समय निकालना है ना। तो देखो अगर a को आप सौ मानोगे तो वो हो जाएगी x जो होगी सौ का तीन बटे चार, और यदि आप a को वन मानो तो ये क्या हो जाएगी, एक का तीन बटे चार, जो x होगी वो एक का तीन बटे चार हो जाएगी। अगर a को दो सौ मानो तो क्या हो जाएगा, दो सौ का तीन बटे चार भाग, ठीक है। सिंपल ये समझो, आप कितना भी मान सकते हो, एक हजार मान लो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो अब यहाँ से सौ का तीन बटे चार निकालोगे तो सौ गुणे तीन बटे चार, ठीक है। देखो सौ का तीन बटे चार मतलब सौ गुणे तीन बटे चार, चार से सौ को काट दो आ जाएगा पच्चीस, और यहाँ से x की वैल्यू आ जाएगी पचहत्तर, पच्चीस दिया पचहत्तर, ठीक है। देख लो ए को माना हंड्रेड, एक्स मतलब सौ का तीन बटे चार भाग, क्योंकि तीन बटे चार पूर्ण करने में लगा समय निकालना है, तो सौ गुणे तीन बटे चार, चार से सौ को काटा आ गया पच्चीस, पच्चीस का गुणा तीन से क्या आ गया पचहत्तर, ठीक है। तो x की वैल्यू कितनी निकली, पचहत्तर। आप यहाँ से निकालते a माइनस एक्स, क्योंकि हमें a माइनस एक्स की वैल्यू चाहिए, तो यहाँ से a की वैल्यू है सौ और x की वैल्यू पचहत्तर, तो सौ माइनस पचहत्तर हो जाएगा और बराबर में आ जाएगा पच्चीस, ठीक है। सौ से पचहत्तर घटाओगे आ जाएगा पच्चीस। सिंपल क्या आ गया यहाँ से देखो ए हंड्रेड निकाला क्योंकि हमने मान लिया हंड्रेड, और x की वैल्यू हंड्रेड का तीन बटे चार मतलब hundred into three by four और मान आया पचहत्तर। ए माइनस एक्स निकालना पड़ेगा तो ए से आपको एक्स को घटा देना, मतलब सौ से पचहत्तर घटा देना, आ जाएगा पच्चीस। इतना हो गया। अब इसी फॉर्मूले में आपको सारी वैल्यू रख देनी है और मान निकाल लेना है। तो यहाँ से फॉर्मूला है T three by four equal to two point three zero three upon K, two point three zero three upon K, और यहाँ पे लॉग बेस में टेन, तो लॉग बेस में टेन, ए की वैल्यू कितनी है हंड्रेड, तो हंड्रेड रख दो, और ए माइनस एक्स का मान भी हमने निकाला है पच्चीस, पच्चीस रख दो, ठीक है। देख लो ए की वैल्यू हंड्रेड है, यहाँ से देखो ए की value hundred, A minus X की पच्चीस, पच्चीस रख दिया, इसे काटो पच्चीस चौको सौ आ जाएगा, ठीक है। T three by four equal to two point three zero three upon K, log base में टेन, और यहाँ पे वैल्यू कितनी आई चार। देख लो ध्यान से, टी थ्री बाई फोर बस पच्चीस को सौ से काट दिया है, ठीक है, सॉरी सौ को पच्चीस से काट दिया, पच्चीस चौको सौ आ गया, ठीक है। आप देखो इस चार को आप क्या लिख सकते हो, T three by four equal to two point three zero three upon K log base में टेन। अब इस फोर को आप लिख सकते हो टू का स्क्वायर, क्योंकि अगर टू का स्क्वायर करते हो तो फोर ही आता है, मतलब टू का वर्क करने पर चार ही आता है, इसलिए हमने इसे टू का स्क्वायर लिख दिया। अब यहाँ से लॉग का एक फॉर्मूला होता है, आपको याद कर लेना लॉग का फॉर्मूला, लॉग एम की पावर एन बराबर n log m। Simple log का फॉर्मूला होता है लॉग एम की पावर एन बराबर एन लॉग एम, तो आपको यही फॉर्मूला यहाँ पे यूज करना है। देखो एम की पावर एन की जगह यहाँ पे टू की पावर टू है, तो क्या हो जाएगा टू लॉग टू। देख लो ध्यान से, लॉग एम की पावर एन बराबर होता है एन लॉग एम, वैसे ही यहाँ पे एम की पावर एन की जगह क्या है टू की पावर टू, तो यहाँ से आप लिख सकते हो टू लॉग टू, ठीक है। जैसे यहाँ पे होता है एम की पावर एन को एन लॉग एम, वैसे ही। तो यहाँ से T three by four equal to two point three zero three upon K, और यहाँ पे जैसे आपने क्या लिखा टू लॉग टू, तो वैसे ही लिख लो टू लॉग बेस में टेन और यहाँ पे टू, ठीक है। देख लो ध्यान से, m की पावर n था तो उसे लिख सकते हो n log m, मतलब m को टू मानो, n को भी टू मानो तो टू लॉग टू लिख सकते हो, ठीक है। इतनी वैल्यू आगे देख लो ध्यान से, two point three zero three upon K और लॉग बेस में टेन, टू की पावर टू था तो टू लॉग टू लिख दिया। आप देखो यहाँ से क्या करते हैं, T three by four equal to two point three zero three upon K into two और इंटू लॉग टू की भी कुछ वैल्यू होती है। लॉग टू का मान आपको याद कर लेना, यह हर क्वेश्चन में काम आता है। लॉग टू का मान होता है जीरो पॉइंट तीस दस, लॉग टू की वैल्यू होती है जीरो पॉइंट तीस दस, ये आपको याद कर लेनी, बहुत सारे numericals में काम आएगी, ठीक है। तो यहाँ से इसकी वैल्यू रख देंगे जीरो पॉइंट तीस दस। अब आपको इसका गुणा कर लेना है। देखो इसका इसका गुणा करोगे तो आ जाएगा जीरो पॉइंट सिक्स नाइन थ्री और बटे में के और इंटू में ये टू बच जाएगा और इसे आपको मान लेना है समीकरण नंबर एक। ध्यान से देख लो क्या किया, कैसे गुणा किया। ये टी थ्री बाई फोर है, आपको इस टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री का इस जीरो पॉइंट तीस दस से गुणा करना है जिससे जीरो पॉइंट सिक्स नाइन थ्री और ये बटे में के पहले से और इंटू में टू, इसे मान लेना समीकरण नंबर एक। तो ये आपका क्या निकला, तीन बटे चार पूर्ण करने में लगा समय। ये क्या निकला है, तीन बटे चार भाग पूर्ण करने में लगा समय, ये टी थ्री बाई फोर की वैल्यू आई है। अब आपको निकालना है आधी अपक्रिया पूर्ण करने में लगा समय टी वन बाई टू, ठीक है। तो वो भी निकालते हैं देखो, तो एक बार आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है, क्योंकि आप पूरा इरेज कर देंगे यहाँ से यहाँ तक का, केवल इतनी वैल्यू हम यहाँ पे लिखेंगे। तो एक बार स्क्रीनशॉट इसका ले लो आप लोग। सिंपल जो समीकरण एक बना था हमने उसे यहाँ पे लिख लिया है। अब हमें निकालना है टी वन बाई टू। तो प्रथम कोटि की अपक्रिया के लिए फॉर्मूला होता है टी वन बाई टू का zero point six nine three upon K, आपने पढ़ा होगा, ठीक है, हमने भी वीडियो आपको बनाया था जिसपे आपको प्रथम कोटि अपक्रिया के लिए ये वाला फॉर्मूला भी सिद्ध करके दिखाया था, जो आपका था T equal to two point three zero three upon K और क्या था लॉग बेस में ten A upon A minus X, वो वाला फॉर्मूला भी देखा था। और अर्ध आयु काल के लिए ये वाला फॉर्मूला भी देखा था T one by two equal to zero point six nine three upon K. अगर देखना चाहते हो वीडियो तो आपको केमिस्ट्री की प्लेलिस्ट डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, सारे वीडियो बने हुए हैं पूरी केमिस्ट्री के, आप जाके देख सकते हो, ठीक है। तो सिंपल ये आ जाएगा, समीकरण एक ये बना, समीकरण दो ये, क्योंकि ये फॉर्मूला ही होता है अर्धायु का T one by two equal to zero point six nine three upon K. अब यहाँ से आपको क्या करना है, लिखना है समीकरण एक भागे दो करने पर, मतलब समीकरण एक में दो का भाग करने पर, भाग कर देना आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है, एक भागे दो करने पर, ठीक है। समीकरण एक में दो का भाग कर देते हैं तो ये समीकरण एक, ये समीकरण दो, तो टी थ्री बाई फोर बटे में टी वन बाई टू और इक्वल टू ये क्या है इधर zero point six nine three upon K into two और बटे में कितना हो जाएगा zero point six nine three upon K. देख लो ध्यान से, ये आपको इसके भाग में कर देना है, ये आपको इसके भाग में कर देना है, ठीक है। अब क्या होगा, देखो यहाँ पे भी के, यहाँ पे भी के कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे zero point six nine three यहाँ पे भी है, कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या T three by four upon T one by two equal to में ये केवल टू बचेगा। देखो ये भी कैंसिल, ये भी कैंसिल, बचा तो टू। आप क्या करते इसका गुणा इधर कर दो तो क्या बच जाएगा T three by four equal to two into T one by two.
और यही हमें सिद्ध करना था। देख सकते हो T three by four equal to two, दो गुणे टी टी वन बाई टू। आप यहाँ से ये भी लिख देना कि अतः क्या लिखोगे, अतः तीन बटे चार पूर्ण करने में लगा समय अर्ध अभिक्रिया को पूर्ण करने में लगे समय का दो गुना होता है, ठीक है। और यहाँ पे लिख देते हैं हेंस प्रूव्ड, मतलब सिद्ध सिद्ध कर दिया हमने, ठीक है। सिंपल इस टाइप से आपको पूरा क्वेश्चन करना था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। सबसे पहले टी थ्री बाई फोर का फॉर्मूला लगा के आपको इसका मान निकालना है, फिर ये वाला फॉर्मूला यहाँ पे रख देना है और दोनों का भाग कर दोगे पूरा आंसर आ जाएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन हर साल ज़्यादा पूछा जाता है, तो स्क्रीनशॉट ले लो। आप देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखो अगला क्वेश्चन हमारे पास, एक प्रथम कोटि की अभिक्रिया 100 सेकंड में 50% संपन्न होती है, अभिक्रिया का वेग स्थिरांक ज्ञात कीजिए। ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा गया है, ठीक है। तो देखो इसे आप दो तरीके से सॉल्व कर सकते हो और ये बेस्ड करता है कि ये न्यूमेरिकल आपके पेपर में जितने नंबर का है, अगर दो नंबर का आता है तो आप छोटा मेथड यूज कर सकते हो, तीन नंबर पे आता है तो बड़े तरीके से आप लगा सकते हो। दोनों तरीके से बताएंगे। देखो सिंपल आपसे क्वेश्चन ने कहा एक प्रथम कोटि की अभिक्रिया 100 सेकंड में 50% संपन्न होती है, 100 सेकंड में 50% संपन्न होती है, ठीक है। मतलब कि 100 सेकंड इसका टाइम हो गया, ठीक है। 100 सेकंड में कितना संपन्न होती है, 50%, ठीक है। अगर आप इसे छोटे तरीके से लगाना चाहो, सॉल्ट तरीके से, तो आप लगा सकते हो। देखो 50% अभिक्रिया, देखो पूरी अभिक्रिया 100% होगी, 50% का मतलब क्या हुआ, आधी अभिक्रिया। 50% का मतलब होगा आधी अभिक्रिया। तो ये क्या दिया हुआ है, 50% पूर्ण करने में लगा समय, अर्थात आधी अभिक्रिया को पूर्ण करने में लगा समय। और ये आधी अभिक्रिया पूर्ण करने में लगा समय, तो ये क्या दिया हुआ है यहाँ पे, टी वन बाई टू की वैल्यू 100 सेकेंड। ये किसकी वैल्यू दी गई है, टी वन बाई टू की वैल्यू 100 सेकेंड। सिंपल देखो आप इसे समझ लो। देखो 100 सेकेंड में 50% संपन्न होती, मतलब ये आधी अभिक्रिया संपन्न करने में लगा समय है, तो इसे आप 100 सेकेंड और निकालना क्या है, अभिक्रिया का वेग स्थिरांक के का मान निकालना है, तो सिंपल आप फॉर्मूला लगा सकते हो T one by two equal to zero point six nine three upon K, और के को ऊपर ले जाओगे zero point six nine three upon T one by two आ जाएगा। देख लो सिंपल ये इधर चला जाएगा और ये नीचे आ जाएगा। अब टी वन बाई टू की वैल्यू यहाँ से रख देते हैं, सौ है, सौ रख दो, ऊपर जाएगा zero point six nine three into ten की पावर माइनस टू। देखो ये आपका हंड्रेड है ना, इसे टेन की पावर टू लिख सकते हो, ऊपर जाएगा टेन की पावर माइनस टू। इसे सॉल्व कर लेते तो देखो टेन की पावर माइनस टू ऐसे ही लिखा रहने दे सकते हो, ठीक है, इतना ही आंसर कर सकते हो। देखो यहाँ पे लिख देते हैं सेकेंड इनवर्स, ठीक है, यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। एकदम मस्त तरीके से छोटा सा सॉल्व कर लो या बड़ा सॉल्व करना चाहो तो वो तरीका भी बताते हैं, जैसे इसके पहले वाला क्वेश्चन सॉल्व किया था वैसे ही करते हैं। देखो सौ सेकेंड में पचास परसेंट संपन्न होती है, ठीक है, तो आपको टी फिफ्टी परसेंट का समय दिया गया है सौ सेकेंड, ठीक है, सौ सेकेंड आपको समय दिया गया है। आपसे कह रहा है अभिक्रिया का वेग स्थिरांक ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो यहाँ से आपको क्या कर देना है, ये वाला फॉर्मूला लगाना है, T equal to two point three zero three upon में के, और आपका क्या था, लॉग बेस में ten up A upon A minus X, ये फॉर्मूला था। आपको यहाँ से मानते हैं, माना ए इक्वल टू हंड्रेड, जैसे इसके पहले वाले क्वेश्चन में माना था, माना ए इक्वल टू हंड्रेड, तो जब ए को हंड्रेड मान लोगे तो एक्स क्या हो जाएगा, हंड्रेड का पचास परसेंट, हंड्रेड का पचास परसेंट, सिंपल इस टाइप से। देखो अगर ए हंड्रेड हो जाएगा तो वैसे पिछले वाले क्वेश्चन पे क्या कहता है, हंड्रेड का तीन बटे चार, वैसे यहाँ करना हंड्रेड का पचास परसेंट, तो यहाँ से एक्स की वैल्यू आ जाएगी हंड्रेड इंटू फिफ्टी। परसेंट निकालने के लिए भा, भाग करना पड़ता है ना, सौ का परसेंट कैसे निकाला जाता है, सौ का भाग करना पड़ता है, तो यहाँ से सौ से सौ कैंसिल हो जाएगा, एक्स इक्वल टू आ जाएगा फिफ्टी। अब एक्स की वैल्यू आ गई फिफ्टी, ए माइनस एक्स निकालना है तो निकाल सकते हो A minus X, A minus X बराबर ए की वैल्यू कितनी हंड्रेड और एक्स की फिफ्टी, तो हंड्रेड माइनस फिफ्टी, यहाँ से ए माइनस एक्स की वैल्यू भी आ जाएगी फिफ्टी, ठीक है, देख सकते हो ए की वैल्यू भी फिफ्टी आई, ए माइनस एक्स की भी आई। अब इसी पे सूत्र पे रख देते हैं तो T equal to two point three zero three. देखो अब हमें मान किसका निकालना है, के का, वेग स्थिरांक का निकालना है। के ऊपर कर लो, यहाँ पे के ऊपर कर लो और टी को कर लो नीचे, ठीक है, क्योंकि हमें के की वैल्यू निकाल दी ना, तो के ऊपर कर लिया, टी कर लिया नीचे। टी का मान कितना है सौ सेकेंड, तो सौ रख दो यहाँ पे, और गुणे में लॉग बेस में टेन, ए की वैल्यू कितनी है, ए की वैल्यू ये रही सौ, सौ रखो, ए माइनस एक्स की वैल्यू कितनी है पचास, पचास रख दो। देख लो ध्यान से, कोई दिक्कत नहीं है। ए की वैल्यू सौ तो सौ रख दिया, और ए माइनस एक्स की वैल्यू पचास है तो पचास रख दिया। इस फॉर्मूले से ध्यान से देखो, पचास से सौ काटो आ जाएगा दो, तो k equal to two point three zero three upon में के और लॉग टू, देख लो लॉग टू, और लॉग टू की वैल्यू अभी हमने आपको बताई थी जीरो पॉइंट तीस दस होती है, तो यहाँ पर से आपको मान रख देना है two point three zero three, sorry ये सौ था ना, यहाँ पे सौ है। देखो लॉग टू की वैल्यू रख देना है सिंपल, कितनी होती है जीरो पॉइंट सिक्स, वो सॉरी जीरो पॉइंट तीस दस, ठीक है, जीरो पॉइंट तीस दस अभी आपको बताया था लॉग टू की वैल्यू जीरो पॉइंट तीस दस होती है। इसका गुणा इस पे कर दो तो कितना आ जाएगा जीरो पॉइंट सिक्स नाइन थ्री और बटे में हंड्रेड, ठीक है, बटे में हंड्रेड। आगे सॉल्व करोगे तो इसे भी इसी तरह से लिख सकते हो, zero point six nine three, hundred ऊपर चला जाएगा, टेन की पावर माइनस टू और मात्रक हो जाएगा सेकेंड इनवर्स। ये आ गया आपका आंसर। देख सकते हो इससे लगाया तब भी यही आया, इससे लगाया तब भी यही आया। आपको मतलब शो करता है कि कितने नंबर का क्वेश्चन पूछा गया है। इस टाइप से चाहो तो इस टाइप से लगा सकते हो, इस टाइप से चाहो तो इस टाइप से, मतलब दोनों मेथड आपको रटना कुछ नहीं। अगर मान लो क्वेश्चन ने नंबर बदल दी, सौ की जगह और कोई समय दे दिया तो आप अच्छे से निकाल पाओ, इसलिए कह रहे हैं, ठीक है। तो मस्त तरीके से आप समझ सकते हो, चाहे इस तरह से लगाओ या इस तरह से, दोनों तरीके बता दिए। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना और चैनल पे नए हो तो यार सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं किसी अगले वीडियो पे, और इसी टाइप की ये क्वेश्चन आपको तैयार जरूर करने, हर साल ज़्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है। मिलते हैं किसी अगले वीडियो पे, और अगर डिस्क्रिप्शन पे आप एक बार प्लेलिस्ट जरूर चेक करना, केमिस्ट्री फिजिक्स सारे सब्जेक्ट की। Okay, thanks for watching this video.